अच्छा बच्चों, अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर इलेवन में। क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या है कि हमारे पास एक फोर बाई फोर ऑर्डर का DETERMINANT दे रखा है, ठीक है, और इसको हमें फाइंड आउट करना है, इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो हमने क्या किया कि एक तो हमारे पास ऑप्शन क्या है कि हम ना इसको, इस DETERMINANT को किसी भी रो या किसी भी कॉलम के लॉन्ग एक्सपेंड कर ले तो आंसर आ जाएगा, मतलब इस DETERMINANT का वैल्यू मिल जाएगा। एक तो ये ऑप्शन है, बट हम ऐसा करेंगे नहीं। क्यों नहीं करेंगे? Because most of the cases में हमें क्या करना होता है कि DETERMINANT को इवेलुएट डायरेक्ट हम नहीं करते, पहले उसमें हम प्रॉपर्टी लगाते हैं। अगर प्रॉपर्टी से उसका आंसर आ गया डायरेक्ट तो बहुत अच्छी बात है, वेल एंड गुड। नहीं आया तो तब लास्ट में जाके हम उसे इवेलुएट करते हैं। तो हम डायरेक्ट इसको इवेलुएट नहीं करेंगे, पहले कुछ प्रॉपर्टी लगाएँगे DETERMINANT की, ठीक है। तो हमने सबसे पहले क्या देखा कि ये जो DETERMINANT लिखा हुआ है ना, जिस मैट्रिक्स के कॉरस्पॉन्डिंग ये DETERMINANT लिखा है, वो मैट्रिक्स हमारा एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। देख लो कैसे, ये देख लो, इसका ये वन हो गया, one three five and seven, ये डायगोनल एलिमेंट हो गया one three five and seven. और ये जो DETERMINANT है ना, डायगोनल के अबाउट सिमेट्रिक है। देख लो, टू स्क्वायर टू स्क्वायर, ये three square three square, four square four square four square four square, five square five square, six square six square. मतलब क्या है कि ये सिमेट्रिक है, row wise and column wise symmetric. एक ये जो मैट्रिक्स लिखा है ना, ये एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, मतलब सिमेट्रिक मैट्रिक्स का DETERMINANT लिखा हुआ है। तो अगर इसका तुम ट्रांसपोज लोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सेम यही DETERMINANT आ जाएगा। अब determinant is symmetric with respect to row wise and column wise, ठीक है। अब इसको हम इवेलुएट कैसे करेंगे? हमने क्या किया कि फोर्थ कॉलम को चेंज किया, क्या किया, C four minus C three कर दिया, फिर थर्ड कॉलम को चेंज किया, C three minus C two कर दिया, फिर सेकंड कॉलम को चेंज कर दिया, C two minus C one कर दिया। अब कोई बोलेगा कि ऐसे ये कहाँ से आपको पता चल गया, तो ये ऑब्वियस सी बात है कि सबसे पहले प्रैक्टिस करोगे खुद ही समझ में आ जाए, ठीक है। तो ऐसा कुछ लिखा नहीं होगा, ये मैंने कोई फॉर्मूले से नहीं निकाला है, ये जब प्रैक्टिस करोगे ना तो तुम्हें खुद ही ऐसा इंट्यूशन आएगा कि ये करेंगे तो ऐसे ये सिंप्लीफाई हो जाएगा, फिर ये रिजल्ट लग जाएगा, फिर ये प्रॉपर्टी लग जाएगी, आंसर आ जाएगा, ये खुद से ही दिमाग में आ जाएगा जब प्रैक्टिस करोगे तो। तो हमने ऐसा किया तो हमें क्या मिल गया, C four minus C three का क्या मतलब हो गया, sixteen minus nine seven, twenty five minus sixteen nine, thirty six minus twenty five eleven, forty nine minus thirty six thirteen. फिर इसी तरह से हमने क्या किया, थर्ड कॉलम को भी चेंज कर दिया, सेकंड कॉलम को भी चेंज कर दिया, फर्स्ट कॉलम चेंज नहीं हो रहा है, यहाँ देख लो first column as it is रह गया। फिर यहाँ पे हमने क्या किया, फिर इस DETERMINANT में हमने क्या किया कि फोर्थ कॉलम में थर्ड कॉलम को सब्ट्रैक्ट कर दिया, फिर third column minus second column कर दिया। तो क्या होगा, seven minus five two, nine minus seven two, eleven minus nine two, thirteen minus eleven two, फिर Five minus three two, seven minus five two, nine minus seven two, eleven minus nine two. तो हमारे, हमें क्या मिला, थर्ड कॉलम और फोर्थ कॉलम आइडेंटिकल हो गया। आइडेंटिकल बोलने का मतलब कि क्रॉसपॉन्डिंग एलिमेंट सेम हो गया, तो DETERMINANT की वैल्यू जीरो हो गई। ये ऑलरेडी प्रॉपर्टी में हमने पढ़ रखा है कि अगर किसी भी DETERMINANT का कोई भी दो रोज या कोई भी दो कॉलम्स आइडेंटिकल हो जाए, मतलब क्रॉसपॉन्डिंग एलिमेंट सेम हो जाए, तो उस DETERMINANT का वैल्यू क्या होता है, जीरो। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ गया, जीरो। अब बच्चों आ जाओ नोट में। ये नोट क्या लिखा है, if elements in row wise and column wise are in AP of a determinant with same common difference और different common difference, then the value of the determinant will be zero. मतलब क्या बोल रहा है कि अगर किसी भी DETERMINANT का के सारे रोज या सारे कॉलम्स एपी में हो जाए, वो एपी का या तो वो सेम कॉमन डिफरेंस वाला एपी हो जाए या तो डिफरेंट कॉमन डिफरेंस वाला एपी हो जाए, तो उस DETERMINANT का वैल्यू क्या होता है, जीरो। मतलब क्या है कि मैं क्या बोलने, क्या समझाना चाह रहा हूं वो ये देखो। मान लो कि हमारे पास कोई थ्री बाई थ्री ऑर्डर का DETERMINANT है, ठीक है, ऐसे लिखा हुआ है, A one plus A one पहला एलिमेंट हो गया, A one plus D one, फिर क्या हमारे पास A two plus D two, फिर हो गया ये A two, A two plus D two, sorry this is A one plus two D one, sorry sorry sorry, A two plus two D two, फिर क्या हमारे पास A three, A three plus D three, और ये क्या है A three plus two D three. ये हमारे पास कोई DETERMINANT दे रखा है, ठीक है, DETERMINANT है हमारे पास, ये थ्री बाई थ्री ऑर्डर का DETERMINANT है, क्लियर है। अब तुम बच्चों क्या है कि इसमें देखो फर्स्ट रो जो हो गया, first row second row third row, ये एपी में दे रख, एपी में लिखा है A one, A one plus D one, A one plus two D one, A two, A two plus D two, A two plus two D two. First row भी एपी में है, सेकेंड रो भी एपी में, थर्ड रो भी एपी में है, तो इस DETERMINANT का वैल्यू सीधे जीरो हो जाएगा। कैसे हो जाएगा वो तुम ऐसे देख लो। तुम करो क्या कि इसमें सी टू को चेंज करो, क्या करो C two minus C one कर दो, फिर तुम क्या करो सी थ्री को चेंज करो, सी थ्री में क्या करो C three minus C one कर दो, ऐसा कर दो, तो ये क्या हो जाएगा A one A two A three, और ये क्या हो गया D one D two D, D three. इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो हो जाएगा two D one two D two two D three. फिर जैसे ही तुम टू कॉमन लोगे ना तो हमारा second column and third column identical हो जाएगा, तो DETERMINANT की वैल्यू क्या होगी जीरो। ठीक है, तो ये मैंने क्यों बोला यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे देखो क्या हो रहा है कि हमारा जो second column third column and, uh, second column third column and fourth column ये एपी में आ रहा है, तो ये हमें करने की जरूरत ही नहीं थी, ये वाला जो है ना प्रॉपर्टी लगाने की जरूरत ही नहीं थी, हम डायरेक्ट यहाँ से भी देख के आंसर क्या बोल सकते थे जीरो। ठीक है, तो ये भी बात हो गई। अब आ जाओ बच्चों को, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या है कि ये डिटर्मिनेंट दे रखा है, बोल रहा है कि डिटर्मिनेंट के हमारे पास alpha beta gamma, alpha square beta square gamma square, beta plus gamma, gamma plus alpha, alpha plus beta. ये बोला है कि लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव करो। तो सबसे पहले ऑब्वियस सी बात यहाँ पे दिमाग में क्या जाएगा कि अगर हमने सी थ्री और सी वन को ऐड कर दिया, अगर हमने ये सी थ्री नहीं आर थ्री को हमने चेंज किया, R three plus R one कर दिया, या फिर तुम ऐसे भी बोल सकते हो कि आर वन को चेंज किया, R one plus R three कर दिया। अगर तुमने आर थ्री को चेंज किया, R three plus R one कर दिया, तो जो हमारा थर्ड रो है उसमें अल्फा बीटा गामा आ जाएगा, alpha plus beta plus gamma आ जाएगा। थर्ड रो के हर एक एलिमेंट में क्या आ जाएगा, alpha plus beta plus gamma. अगर तुम आर वन को चेंज करते, R one plus R three करते, तो फर्स्ट रो के हर एक एलिमेंट में alpha plus beta plus gamma आ जाता। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या किया, आर थ्री को चेंज किया, R three plus R one किया, तो जो हमारा थर्ड रो है उसका हर एक एलिमेंट में क्या आ गया, alpha plus beta plus gamma आ गया। तो हमने थर्ड रो से क्या निकाल लिया, alpha plus beta plus gamma common निकाल लिया। तो हमें क्या मिला, alpha, alpha square one, beta, beta square one, gamma, gamma square one. ठीक है, अब क्या बच्चों, मैंने तुम्हें ऑलरेडी बता रखा है कि अगर तुम्हें किसी भी रो में या किसी भी कॉलम में वन दिख जाए, मतलब किसी भी रो का हर एक एलिमेंट वन हो जाए या किसी भी कॉलम का हर एक एलिमेंट वन हो जाए, तो हम क्या करते हैं कि हम दो वन को जीरो बना सकते हैं। जैसे तुम देखो थर्ड रो का हर एक कॉलम तीनों एलिमेंट वन हो गया, तो हम इस तीन वन में से किसी भी दो वन को जीरो बना सकते हैं। हम इसे भी जीरो बना सकते, इसे जीरो बना सकते, या इस दो को जीरो बना दिया, या इस दो को जीरो बना दिया, किसी भी दो वन को जीरो बना सकते हैं। और अगर हमें किसी भी कॉलम या किसी रो बी रो में के हर एक एलिमेंट हमें वन दिख गया, ठीक है, तो हम यही काम करेंगे। पहले क्या करेंगे कि किसी भी दो वन को हम जीरो बना देंगे। तो जैसे मान लो कि अगर मैंने इसे जीरो बना दिया, इसे जीरो बना दिया, तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। फिर हम क्या करेंगे कि थर्ड रो के अलॉन्ग ही एक्सपेंड कर देंगे, तो जो थ्री बाई थ्री ऑर्डर का जो डिटर्मिनेंट होगा वो टू बाई टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसे वन कैसे बनाऊंगा और इसे वन कैसे बनाऊंगा, तो ये ऑब्वियस सी बात है, C one minus C three कर दो, C two minus C three कर दो। C one minus C three करोगे तो ये जीरो हो जाएगा, C two minus C three करोगे तो ये जीरो हो जाएगा। तो यहाँ हमने कर दिया, सी वन को चेंज किया, C one minus C two कर दिया, सी टू को चेंज किया, C two minus C three कर दिया, तो ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये तो थर्ड कॉलम तो चेंज हुआ नहीं। ये क्या हो जाएगा, alpha minus beta, alpha square minus beta square, C one. ऐसे भी तुम कर सकते थे, देखो तुम ऐसे भी कर सकते थे, alpha C one minus C three and C two minus C three, ये भी कर सकते थे, सेम ही रिजल्ट आता। यहाँ पे मैंने क्या किया है कि पहले सी वन को चेंज किया, C one minus C two, ठीक है, देखो, पहले ये ऑपरेशन लगा है, देखो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, फर्स्ट ये ऑपरेशन लगा है, सेकंड ये ऑपरेशन लगा है। अब कोई बच्चा बोलेगा कि जब C2 change हो गया तो फिर C1 minus C to कैसे कर दिया? तो पहले हमने C2 को कहाँ चेंज किया है? पहले तो हमने C1 को चेंज किया है। क्या किया है? C1 minus C to कर दिया है, ठीक है। इसको मैंने ये दो ऑपरेशन को मैंने एक ही बार लगा दिया है। पहले तो तुम ये लगाओ, फर्स्ट स्टेप में ये लगाओ, तो इसमें क्या चेंज होगा? सिर्फ C1 change होगा, C2 तो चेंज होगा नहीं। उसके बाद फिर C2 को चेंज करो, क्या क्या करो, C2 minus C three कर दो। तो मैंने इकट्ठे दोनों को लगा दिया, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी कर सकते थे C one minus C three, C two minus C three, same ही रिजल्ट आता, ठीक है। तो C one minus C two किया तो हमें क्या मिल गया, alpha minus beta, alpha square minus beta square zero, beta minus gamma, beta square minus gamma square zero, gamma. ये तो चेंज हुआ नहीं। अब हमने क्या किया कि इसमें हमने थर्ड रो के लॉन्ग एक्सपेंड कर दिया, तो ये तो positive negative positive negative positive, तो ये वाली चीज और ये चीज खत्म हो गई, तो ये टू बाई टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट आ गया। अब तुम देखो रो वाइज देखो, सॉरी कॉलम वाइज देखो, फर्स्ट कॉलम में क्या है, अल्फा माइनस बीटा कॉमन है, एंड सेकंड कॉलम में क्या है, beta minus gamma common, common है। इसको लिख सकते हो ना beta square minus gamma square को beta minus gamma into beta plus gamma, इसे लिख सकते हो ना alpha minus beta into alpha plus beta. तो फर्स्ट कॉलम से हमने अल्फा माइनस बीटा कॉमन निकाल लिया, सेकंड कॉलम से हमने बीटा माइनस गामा कॉमन निकाल लिया, तो ये हो गया अल्फा माइनस बीटा, ये हो गया बीटा माइनस गामा, ये तो ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है। तो हमें क्या मिल गया, यहाँ अल्फा माइनस बीटा निकाला तो ये वन हो गया, यहाँ क्या बचा अल्फा प्लस बीटा, यहाँ से beta minus gamma second column से निकाल लिया तो यहाँ तो वन बच गया। ये क्या लिखा है, beta minus gamma into beta plus gamma, तो बीटा माइनस गामा कॉमन निकाल लिया तो बीटा प्लस गामा रह गया। अब ये टू बाई टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट है, इसके लिए हमने क्या किया, यहाँ पे इसको क्रॉस कर लिया, तो ये क्या हो जाएगा बीटा प्लस गामा माइनस, ये तो ऑलरेडी है, beta plus gamma minus alpha minus beta, beta beta cancel हो गया, तो रिजल्ट आ गया alpha minus beta, beta minus gamma, gamma minus alpha into alpha plus beta plus gamma, ये राइट हैंड साइड आ गया, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या बोला कि C one minus C three करो और सी टू को चेंज करो, C two minus C three करो, सेम ही रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी सॉल्व हो गया। अब बच्चों आ जाओ क्वेश्चन नंबर थर्टीन में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या बोल रहा है कि if x, if x, ये फोर बाई फोर ऑर्डर का डिटर्मिनेंट दे रखा है, ठीक है। ये किसके इक्वल है, x plus three a into f x, then find f x. तो एफ एक्स की वैल्यू निकालो, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड जो है राइट हैंड साइड के आइडेंटिकल इक्वल है, x plus three a into f x, then find f x, f x का वैल्यू निकालो। तो सबसे पहले ये जो डिटर्मिनेंट लिखा है ये एक सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट है। सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट बोलने का क्या मतलब कि ये एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स के क्रॉस्पॉन्डिंग डिटर्मिनेंट है। देख लो इसका डायगोनल एलिमेंट क्या, एक्स एक्स एक्स, देख लो ए ए कंजुगेट एलिमेंट्स क्या आपस में, ये ए ये ए ये सब कॉन्जुगेट एलिमेंट्स है ना तो कॉन्जुगेट एलिमेंट्स इक्वल है तो ये सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट है। अब यहाँ पे कॉमन सी बात क्या होगी कि मैंने क्या लगा दिया C1 को चेंज किया C1 plus C two plus C three या तो तुम तीनों को क्या बोलता हूँ फोर ऑर्डर का है ना C one plus C two plus C three plus यहाँ पे सी फोर भी होगा सॉरी ठीक है? तो इसमें क्या है कि ये फोर बाई फोर ऑर्डर है तो जब ये सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट है ना तो या तो तुम कि सारे कॉलम्स को ऐड कर दो, या तो सारे रो को ऐड कर दो। रिज़ल्ट वहाँ से एक जो x plus three ए वाला जो टर्म है ना, वो कॉमन आ जाएगा। जैसे मैंने क्या किया C1 को चेंज किया। क्या किया C1 plus C two plus C three plus C four कर दिया। सी वन को चेंज किया C one plus C two कर दिया। तो यहाँ हमारे पास क्या हो गया सी वन में क्या आ गया एक्स प्लस थ्री आ गया। देखो एक्स प्लस थ्री है, इसको ऐड करोगे तो एक्स प्लस थ्री आ गया। अगर तुम C2 को चेंज करते, यहाँ पे अगर ना तुम C2 को चेंज करते, इसको चेंज करते, क्या करते? C2 plus C one plus C three plus C four तो फिर सेकेंड कॉलम में ये x plus three आ जाता। अगर तुम C3 को चेंज करते, क्या करते? C3 को चेंज करते C3 plus C one plus C two plus C four तो थर्ड कॉलम में ये x plus three वाला फैक्टर जनरेट हो जाता। या अगर तुम फोर्थ कॉलम को चेंज करते C4 को चेंज करते C four plus C one plus C two plus C three तो फोर्थ कॉलम में ये x plus three वाला फैक्टर जनरेट हो जाता। या तो तुमको अगर तुम R1 को चेंज करो, क्या करो? R1 plus R two plus R three plus R four करो तो फिर फ़र्स्ट रो में ये जनरेट हो जाएगा। या फिर तुम R2 को चेंज करो R two plus R three plus R four तो सेकेंड रो में चेंज ये x plus three generate हो जाएगा। समझ रहे हो ना मेरी बात को? तो अगर सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट जब भी तुम्हें दिखे तो ये वाली प्रॉपर्टी लग जाती है। क्या लगती है प्रॉपर्टी? कि अगर तुमने ए, सारे रोज को ऐड कर दिया, सारे कॉलम्स को ऐड कर दिया, तो एक कॉमन फैक्टर बाहर आ जाता है। ठीक है, अगर मान लो कि मैं R2 को चेंज करता, सेकेंड रो को चेंज करता, क्या चेंज करता? R2 plus R one plus R three plus R four, तो सेकेंड रो में x plus three ए वाला फैक्टर जनरेट होता, जिसको हम कॉमन निकाल सकते थे। ये कब होता है? जब हमारे पास जो मैट्रिक्स, जो डिटर्मिनेंट है, वो एक सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट लिखा हो। सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट बोलने का मतलब कि सिमेट्रिक मैट्रिक्स के क्रॉस्पॉन्डिंग डिटर्मिनेंट लिखा हो। ठीक है, तो हमने क्या किया, C1 को चेंज किया, C one plus C two plus C three plus C four, तो ये वाला फैक्टर कॉमन आ गया, इसको बाहर कर लिया, वन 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 आ गया। अब जैसे ही हमें फर्स्ट कॉलम में वन दिखा, फिर हमने क्या बोला कि ये जो चार वन है ना, इसमें से तुम तीन वन को जीरो बना सकते हो, और यही हमें करना है। पहले तीन वन को जीरो बनाएँगे और फर्स्ट कॉलम के लॉन्ग ही एक्सपेंड कर देंगे। तो ये जो फोर बाई फोर ऑर्डर का डिटर्मिनेंट है ना, ये थ्री बाई थ्री ऑर्डर के डिटर्मिनेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे? इस तीन वन को जीरो बनाएँगे, एक थर्ड कॉलम को हम चेंज नहीं करेंगे, first column sorry first row को सेकेंड रो को और थर्ड रो को चेंज करेंगे, फोर्थ रो को चेंज नहीं करेंगे। क्या करेंगे, R one minus R three कर दो, R two minus R three कर दो, फिर आर थ्री माइनस, सॉरी गलत बोल रहा हूँ, फोर्थ रो को चेंज नहीं करेंगे, फोर बाई फोर ऑर्डर है ना। First row, second row, third row, इसको हम चेंज करेंगे, फोर्थ रो को चेंज नहीं करेंगे। ठीक है, क्या करेंगे हम, R one minus R four, R two minus R four, R three minus R four, ऐसा करोगे तो ये तीन एलिमेंट जीरो हो जाएगा। तुम इन तीन एलिमेंट्स को भी जीरो बना सकते थे, इन तीन एलिमेंट्स को भी कैसे बनाओगे, तब आर वन को फिक्स कर दो, R two minus R one कर दो, R three minus R one कर दो, R four minus R one करो, तो ये तीन एलिमेंट जीरो हो जाएगा। फिर क्या करो, फर्स्ट कॉलम के लॉन्ग एक्सपेंड कर दो, या तो तुम इसको जीरो बना लो, समझ रहे हो ना बात को। ठीक है, तो हमने क्या किया कि हमने ऊपर के तीन एलिमेंट को जीरो बना लिया, इस तीन एलिमेंट को। तो जीरो कैसे बनाया, आर थ्री आर फोर को फिक्स किया हमने, R one minus R four, R two minus R three, यहाँ हमने कुछ ऐसे भी कर सकते हो, R two minus R three, R three minus R four, ये भी कर दो, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, या फिर चलो मैं तुम्हें करके दिखाता हूं, नहीं तो तुम लोग ना कंफ्यूज हो जाओगे। चलो इसको रहने दो, मैं डायरेक्ट यहां करके दिखाता हूं। देखो जैसे हमारे पास क्या लिखा है, x plus three a, x plus three a, one a a a, one x a a, one a x a, one a a x, ऐसा लिखा है। ठीक है ना। तो यहां बच्चों देखो क्या है कि मान लो कि मैंने ऐसे किया, हम्म, पहले तीन इसको जीरो बनाया, इसको जीरो बनाया, इसको जीरो, किससे, फर्स्ट रो से जीरो बनाया। कैसे बनाया, are to को हमने चेंज किया, क्या किया, R two minus R one कर दिया। फिर हमने आर थ्री को चेंज किया, क्या किया, R three minus R one कर दिया। फिर हमने क्या किया, आर फोर को चेंज किया, क्या किया, R four minus R one कर दिया, ऐसे कर दिया। ठीक है, तो यहां से हमें क्या मिल जाएगा, देखो एक्स प्लस थ्री ए, पहला रो तो चेंज होगा नहीं, तो वन ए ए ए, ये जीरो, ये क्या होगा एक्स माइनस ए, ये क्या होगा जीरो, ये क्या होगा जीरो। अब फिर क्या करोगे, आर थ्री को चेंज करेंगे, आर वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या हो गया ये जीरो, ये क्या हो गया जीरो, ये क्या हो गया एक्स माइनस ए, ये भी हो गया जीरो। फिर आर फोर को चेंज करेंगे, R four, R four minus R one, ये हो गया जीरो, ये हो गया जीरो, ये हो गया जीरो, ये हो गया एक्स माइनस ए, ऐसा हो गया ना। ठीक है, हमने इस तीन को जीरो बना लिया। अब हमने क्या किया, फर्स्ट कॉलम के लॉन्ग एक्सपेंड कर दिया। तो फर्स्ट कॉलम के लॉन्ग एक्सपेंड करोगे सीधे ये खत्म हो जाएगा, थ्री बाई थ्री ऑर्डर का डिटर्मिनेंट आ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स प्लस थ्री ए, और यहां क्या होगा x minus a zero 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 x minus a zero, Zero zero x minus. अच्छा अब बच्चों देखो, ये तो डायगोनल मैट्रिक्स आ गई है, सॉरी डिटर्मिनेंट आ गया ना, ये तो डायगोनल डिटर्मिनेंट आ गया। तो डायगोनल डिटर्मिनेंट का वैल्यू हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, डायगोनल के एलिमेंट को मल्टीप्लाई करके। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये x प्लस थ्री ए हो जाएगा और ये क्या होगा, x माइनस ए का होल क्यूब हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हमारा क्या मिल गया, इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू मिल गया। देख लो क्वेश्चन में क्या गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है ना x प्लस थ्री ए, ये डिटर्मिनेंट का वैल्यू किसके इक्वल है, x plus three A into f x के इक्वल है, ठीक है। और एफ एक्स का वैल्यू, ये हमें डिटर्मिनेंट का वैल्यू क्या मिला, डिटर्मिनेंट का हमें वैल्यू मिला x plus three a into x minus a का होल क्यूब। तो ये क्या हो गया, यही तो एफ एक्स हो गया। हमसे क्या पूछ रहा है, एफ एक्स ही तो पूछ रहा है। तो एफ एक्स का वैल्यू क्या हो गया हमें, एफ एक्स का वैल्यू मिल गया एक्स माइनस ए का होल क्यूब, ठीक है। तो ये भी क्लियर होना चाहिए, यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। देखो डिटर्मिनेंट के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, उसके एक मेथड नहीं है, कई सारे मेथड है। अब जैसे मैं रो वाइज रो से सॉल्व कर रहा हूँ, को, कोई बच्चा कॉलम से सॉल्व कर देगा, ठीक है। मैंने सी टू को चेंज किया, कोई सी थ्री चेंज करके क्या बोलता हूँ सॉल्व कर देगा। तो इसका ये नहीं है कि जो मैं ऑपरेशन लगा रहा हूँ कि पहले मैंने ये किया, फिर रो को चेंज किया, फिर रो में R one minus R two किया, तुम R two minus R three करके भी आंसर निकाल सकते हो। बट हमें करना क्या होता है कि हमें ऐसा ऑपरेशन सेलेक्ट करना होता है जिससे हमारा मैक्सिमम कैलकुलेशन सेव हो जाए। वो कैसे पता चलेगा, वो पता चलेगा सिर्फ प्रैक्टिस से, ठीक है।